GUJARAT के गिर सोमनाथ जिले का पौराणिक सरस्वती कुंड, जो काफी सदियों से जाना माना रहा है, आज दिन ब दिन उसमें गंदगी बढ़ती जा रही है, जिसे रोकने में प्रशासन भी नाकाम दिखाई दे रहा है। कहते हैं सौ बार काशी और एक बार प्राची, आज ये सच साबित होता दिखाई दे रहा है। सौ बार काशी जाना और एक बार प्राची जाने से पुण्य मिलता है। उसी के चलते लाखों श्रद्धालु चैत्र महीने में प्राची मंदिर आते हैं। बताया जा रहा है कि प्राची में पाँच हजार साल पहले भगवान श्री कृष्ण आए थे, तब से इस मंदिर को लोग आस्था का केंद्र मानने लगे। GUJARAT के सोमनाथ जिले का प्राची मंदिर जो बहुत प्रसिद्ध है, यहाँ पर श्रद्धालु लाखों की मात्रा में दर्शन के लिए आते हैं। प्राची से निकली हुई सरस्वती नदी पर माधव राय जी मंदिर बना हुआ है, जिसे हम सरस्वती कुंड के नाम से जानते हैं। इस मंदिर में भगवान श्री कृष्ण सदियों पहले आए थे। आज उस मंदिर के दर्शन के लिए लाखों भक्त यहाँ आया करते हैं। कहा जाता है कि इस सरस्वती नदी के किनारे पांडवों ने मोक्ष प्राप्त करने के लिए पितृ कार्य किया था और उनको मोक्ष की प्राप्ति हुई थी। पर अब जानना ये है कि सरस्वती कुंड में स्नान करने से आम लोगों के पापों से मुक्ति होगी क्या, क्योंकि ये सरस्वती कुंड आज गंदगी से चारों ओर घिर चुका है। इस कुंड में गंदगी ही गंदगी देखने को मिल रही है। गिर सोमनाथ के प्रशासन अधिकारी की नज़र भी इस कुंड तक नहीं पहुंचती कि इसे साफ करवाया जाए। इस सरस्वती कुंड को एक ऐतिहासिक धर्म स्थल का दर्जा दिया गया है, पर प्रशासन इस कुंड को साफ करवाने में नाकाम रहा, जिससे श्रद्धालुओं को मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। बताया जा रहा है कि सरस्वती कुंड में फिलहाल पानी की मात्रा भी कम होने लगी है और गंदगी की मात्रा ज्यादा। लाखों श्रद्धालु इस कुंड में स्नान करने की जगह अब सिर्फ अपने हाथ पांव धोकर ही अपने जीवन को धन्य बना रही हैं। प्राची का ये सरस्वती कुंड गंदगी से भर चुका है। ये गंदगी कैमरे के सामने दिख रही है, पर कुंड में जितनी गंदगी है उतनी ही दुर्गंध भी। पर सवाल ये है कि इस कुंड में स्नान करने से श्रद्धालुओं के पाप धुलते हैं या फिर श्रद्धालु अपने स्वास्थ्य के लिए बीमारी को न्योता दे रहे हैं। देश के प्रधानमंत्री का स्वच्छता अभियान इन कुंडों तक अभी नहीं पहुंच पाया है। सत्ता किसी की भी हो, पर आस्था के इस मंदिर को साफ करवाने में सोमनाथ महानगर पालिका निष्फल दिखाई दे रही है। NE1NEWS के लिए सोमनाथ से भरत जादव की रिपोर्ट।